राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद ने गुरुवार को संसद के सेंट्रल हॉल में लोकसभा और राज्यसभा के संयुक्त सत्र को संबोधित किया। उन्होंने कहा कि देश में हर बहन, हर बेटी के अधिकारों की रक्षा के लिए तीन तलाक और निकाह हलाला जैसी सामाजिक बुराइयों का खत्म होना जरूरी है। राष्ट्रपति ने कहा, आतंकवाद के मुद्दे पर दुनिया भारत के साथ खड़ी है। संयुक्त राष्ट्र द्वारा मसूद अजहर को अंतर्राष्ट्रीय आतंकी घोषित करना इसका सबूत है। सरकार पहले दिन से ही समाज के आखिरी व्यक्ति तक सुविधाएँ पहुँचाने के लिए समर्पित है। सभी मतदाता बधाई के पात्र। कोविंद ने कहा, महात्मा गांधी की जयंती के 150वीं जयंती के बाद सत्रहवीं लोकसभा के पहले सत्र को संबोधित करते हुए मुझे प्रसन्नता हो रही है। देश के इकसठ करोड़ से अधिक मतदाताओं ने मतदान कर एक नया कीर्तिमान स्थापित किया है। वोट देने के लिए लोग भीषण गर्मी में भी कतारों में खड़े रहे। इस बार महिलाओं की भागीदारी बढ़ी है और लगभग पुरुषों के बराबर रही है। इसके लिए सभी मतदाता बधाई के पात्र हैं। लोकसभा के नए अध्यक्ष को भी मैं उनके इस दायित्व के लिए बधाई देता हूं। चुनाव प्रक्रिया के लिए चुनाव आयोग को बधाई देता हूं। इस लोकसभा में लगभग आधे सांसद पहली बार निर्वाचित हुए हैं। इसमें अठहत्तर महिला सांसदों का चुना जाना नए भारत की तस्वीर प्रस्तुत करता है। सरकार समाज के आखिरी व्यक्ति तक सुविधाएं पहुंचाएगी। कोविंद के मुताबिक, मेरी सरकार पहले दिन से ही सभी देशवासियों का जीवन सुधारने, कुशासन से पैदा हुई उनकी मुसीबतें दूर करने और समाज की आखिरी पंक्ति में खड़े व्यक्ति तक सभी जरूरी सुविधाएं पहुंचाने के लक्ष्य के प्रति समर्पित है। देशवासियों की मूलभूत आवश्यकताएं पूरी करते हुए अब सरकार उनकी आकांक्षाओं के अनुरूप एक सशक्त, सुरक्षित, समृद्ध और सर्वसमावेशी भारत के निर्माण की दिशा में आगे बढ़ रही है। यह यात्रा सबका साथ, सबका विकास और सबका विश्वास की मूल भावना से प्रेरित है। नए भारत की यह परिकल्पना केरल के महान कवि श्री नारायण गुरुवार के इन सद्विचारों से प्रेरित है। जाति भेदम मत द्वेषमें दुम इलादे सर्वरुम सोदरत्वेन वाणुन मातृ का स्थान मानित। हर किसान तक प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि पहुंचेगी। कोविंद ने कहा, नया भारत गुरुदेव रविंद्रनाथ टैगोर के आदर्श भारत के उस स्वरूप की ओर आगे बढ़ेगा जहां लोगों का चित्त भयमुक्त हो और आत्मसम्मान से उनका मस्तक ऊंचा रहे। गुरुदेव के शब्दों में चितो जे था भय शूनो, उच्चो जे था शेर। जो किसान हमारा अन्नदाता है, उसकी सम्मान राशि की पहुंच बढ़ाते हुए अब प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि को देश के प्रत्येक किसान के लिए उपलब्ध कराने का निर्णय लिया गया है। पहली बार किसी सरकार ने छोटे दुकानदारों की आर्थिक सुरक्षा पर ध्यान दिया है। कैबिनेट की पहली बैठक में ही छोटे दुकानदारों और रिटेल ट्रेडर्स के लिए एक अलग पेंशन योजना को मंजूरी दी गई है। इस योजना का लाभ लगभग तीन करोड़ छोटे दुकानदारों को मिलेगा। प्रकृति का ध्यान रखना होगा। राष्ट्रपति ने कहा कि नेशनल डिफेंस फंड से वीर जवानों के बच्चों को मिलने वाली स्कॉलरशिप की राशि बढ़ा दी गई है।
इसमें पहली बार राज्य पुलिस के जवानों के बेटे बेटियों को भी शामिल किया गया है। क्लाइमेट चेंज और ग्लोबल वार्मिंग के बढ़ते प्रभावों के कारण आने वाले समय में जल संकट के और गहराने की आशंका है। आज समय की मांग है कि जिस तरह देश ने स्वच्छ भारत अभियान को लेकर गंभीरता दिखाई है, वैसी ही गंभीरता जल संरक्षण एवं प्रबंधन में भी दिखानी होगी। हमें अपने बच्चों और आने वाली पीढ़ियों के लिए पानी बचाना ही होगा। नए जल शक्ति मंत्रालय का गठन इस दिशा में एक निर्णायक कदम है, जिसके दूरगामी लाभ होंगे। कृषि में 25 लाख करोड़ का निवेश होगा। संयुक्त सत्र को संबोधित करते हुए कोविंद ने कहा कि ग्रामीण भारत को मजबूत बनाने के लिए बड़े पैमाने पर निवेश किया गया है। कृषि क्षेत्र की उत्पादकता को बढ़ाने के लिए आने वाले वर्षों में 25 लाख करोड़ रुपए का और निवेश किया जाएगा। देश में हर बहन बेटियों के लिए समान अधिकार सुनिश्चित करने हेतु तीन तलाक और निकाह हलाला जैसी कुप्रथाओं का उन्मूलन जरूरी है। मैं सभी सदस्यों से अनुरोध करूँगा कि हमारी बहनों और बेटियों के जीवन को और बेहतर बनाने वाले इन प्रयासों में अपना सहयोग दें। प्रधानमंत्री मुद्रा योजना के तहत स्वरोजगार के लिए लगभग 19 करोड़ ऋण दिए गए हैं। इस योजना का विस्तार करते हुए अब 30 करोड़ लोगों तक इसका लाभ पहुँचाने का प्रयास किया जाएगा। उद्यमियों के लिए बिना गारंटी 50 लाख रुपए तक के ऋण की योजना भी लाई जाएगी। कालेधन के खिलाफ मुहिम और तेज होगी। कोविंद के मुताबिक जीएसटी के लागू होने से एक देश, एक टैक्स, एक बाजार की सोच साकार हुई है। जीएसटी को और सरल बनाने के प्रयास जारी रहेंगे। कालेधन के खिलाफ शुरू की गई मुहिम को और तेज गति से आगे बढ़ाया जाएगा। पिछले दो वर्ष में चार लाख पच्चीस हजार निदेशकों को अयोग्य घोषित किया गया है और तीन लाख पचास हजार संदिग्ध कंपनियों का रजिस्ट्रेशन रद्द किया जा चुका है। इंसॉल्वेंसी और बैंकरप्सी कोड देश के सबसे बड़े और प्रभावी आर्थिक सुधारों में से एक है। इस कोड के अमल में आने के बाद प्रत्यक्ष और अप्रत्यक्ष रूप से बैंकों एवं अन्य वित्तीय संस्थानों के साढ़े तीन लाख करोड़ रुपए से अधिक की राशि का निपटारा हुआ है। डायरेक्ट बेनिफिट ट्रांसफर की वजह से अब तक एक लाख इकतालीस हजार करोड़ रुपए गलत हाथों में जाने से बचे हैं। लगभग आठ करोड़ गलत लाभार्थियों के नाम हटा दिए गए हैं। चंद्रमा पर यान उतारने की तैयारी कोविंद ने कहा, भारतमाला परियोजना के तहत वर्ष 2022 तक लगभग पैंतीस हजार किलोमीटर नेशनल हाईवे का निर्माण या अपग्रेडेशन किया जाना है। सागरमाला परियोजना में तटीय क्षेत्रों में और बंदरगाहों के आसपास बेहतर सड़कों का जाल बिछाया जा रहा है। हमारे वैज्ञानिक चंद्रयान दो के लॉन्च की तैयारी में लगे हुए हैं। चंद्रमा पर पहुँचने वाला यह भारत का पहला अंतरिक्ष यान होगा। 2022 तक भारत के स्वनिर्मित गगनयान में पहले भारतीय को स्पेस में भेजने के लक्ष्य की तरफ भी तेजी से काम चल रहा है। आतंकवाद पर पूरी दुनिया भारत के साथ। आज आतंकवाद के मुद्दे पर पूरा विश्व भारत के साथ खड़ा है। देश में बड़े आतंकी हमलों के लिए जिम्मेदार मसूद अजहर को संयुक्त राष्ट्र द्वारा अंतर्राष्ट्रीय आतंकी घोषित करना इसका बहुत बड़ा प्रमाण है।
सरकार विदेशों में बसे तथा वहां कार्यरत भारतीयों के हितों की रक्षा के प्रति भी सजग है। आज विदेश में अगर कोई भारतीय संकट में फंसता है तो उसे शीघ्र मदद और राहत का भरोसा होता है। आज समय की मांग है कि एक राष्ट्र, एक साथ चुनाव की व्यवस्था लाई जाए जिससे देश का विकास तेजी से हो सके और लोगों को फायदा हो। मोदी ने सभी सांसदों को डिनर पर बुलाया। गुरुवार को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने आज दोनों सदनों के सांसदों को बैठक के साथ रात्रि भोज के लिए आमंत्रित किया है। यह भोज अशोका होटल में होगा।